Welcome to our channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Patna Pirates versus Tamil Thalaivas pro kabaddi league match. क्या रहेगी स्टार्टिंग सेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सब पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, fantasy fortune के नाम से है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो पहले बात कर लेते हैं Patna Pirates की। अभी जो है पांच मैच खेली है, दो जीती है, तीन हारी है और नौवें पोजीशन पर है। यहाँ पर जो इनके राइट कॉर्नर पर खेलते हैं किशन धुल। किशन धुल की अगर आप परफॉर्मेंस देखें तो हर मैच में पॉइंट्स आ रहे हैं, इकहत्तर, तिरपन, उनसठ, उनासी, उनचास, तो लगातार पॉइंट्स आ रहे हैं। सो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं स्मॉल लीग में। आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अंकित है, लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हैं। पहले दो मैच बहुत कमाल के गए, एक सौ चालीस और पिचानवे, लेकिन पिछले दो मैच जो है, तीन मैच जो है आप कह सकते हैं उतने अच्छे नहीं गए। स्पेशली जो है बीच में दो जो मैच हुए थे, लास्ट मैच में फिर भी थोड़ा कमबैक हुआ, बट स्टिल एक अच्छी पिक है small league point of view से। फिर आते हैं नीरज कुमार। नीरज कुमार की यार परफॉर्मेंस देखें, मोस्टली हर मैच में चले, एक मैच अगर ये हटा दें तो यहाँ पर माइनस ग्यारह आए थे, लेकिन उसके बाद इक्यावन, इक्यावन, अट्ठानवे, एक सौ आठ, तो अच्छी पिक है। अगर आप जो है यहाँ पर Patna Pirates के फेवर में टीम बना रहे हैं तो आप इन तीनों को अपनी टीम में रख सकते हैं, अंकित हो गए, किशन धुल और नीरज कुमार। फिर आ जाते हैं सी सजिन, यानी कि सजिन चंद्रशेखर। कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रही है, इक्यानवे, उन्नीस, दस, पच्चीस, उनचास। आप इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में ये खिलाड़ी रिस्की रहने वाला है। सुधाकर एम है, बढ़िया खिलाड़ी है, छियासठ, चौरानवे, छप्पन, चौबीस। लास्ट मैच उतना अच्छा नहीं गया बट उससे पहले अच्छा कर रहे हैं, तो ये आपके लिए एक रिस्की ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है। इनका सिलेक्शन काफी कम रहने वाला है, लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप इन्हें स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप पटना के टीम फेवर में टीम बना रहे हैं तो आप इन्हें रख सकते हैं। संदीप कुमार, ये एक और रेडर है जो अच्छा इंप्रेस कर सकता है। लास्ट मैच खेला, सत्तावन पॉइंट्स दिए, टैलेंटेड खिलाड़ी है, ठीक है ना, तो ये अच्छा कर सकता है। अब ये दोनों का सिलेक्शन ना काफी कम है, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना इन दोनों को। स्पेशली संदीप का तो मुझे लगता है दो चार परसेंट ही सिलेक्शन होना है, लेकिन प्लेयर अच्छा है, तो अगर आप मल्टीपल टीम्स लगाते हैं तो इनमें रख सकते हैं। फिर आएंगे यहाँ पर Sachin Tanwar, must have pick रहने वाली है, एक सौ चालीस, यहाँ पर चालीस, छियासठ, एक सौ छह, सो काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है और इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइस रहने वाले हैं। इस टीम से अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, सचिन तंवर है, अंकित हैं, नीरज कुमार और किशन धुल, ये चार खिलाड़ी काफी इंपॉर्टेंट है इस टीम से small league point of view से। विजन इलेवन पे इस मैच में होने वाला है फ्री गिव अवे और साथ के साथ जो है head to head fantasy start हो गई है विजन इलेवन पे, जिसमें आपने कोई टीम नहीं बनानी है, दोनों टीम में से सिर्फ एक खिलाड़ी आपने चुना है, आप एक चुनना है आपने खिलाड़ी, आपका जो ओपोनेंट है वो दूसरा प्लेयर चुनेगा और जो ज्यादा पॉइंट्स देगा वो जीत जाएगा। सो कोई टीम बनाने का झंझट नहीं है, सिर्फ एक प्लेयर से आप विन कर सकते हैं। सो अगर आपके पास विजन इलेवन ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N, इसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, आपको साइन अप बोनस भी मिल जाएगा।
बात करते हैं तमिल थलाइवास की, तो यहाँ पर जो है चार में से दो मैच जीते हैं, ग्यारहवें पोजीशन पर है। राइट कॉर्नर पे यहाँ पर सागर राठी खेलते हैं। अच्छा रहा इनका अभी तक, यहाँ पर चालीस, उनहत्तर, यहाँ पर जो है साठ और सतहत्तर, तो अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं। ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं और स्मॉल लीग में भी अच्छी पिक रहने वाले हैं। साहिल गुलिया इस सीजन कमाल कर रहे हैं, लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हैं, तो उनसठ हो गए, सत्तर हो गए, एक सौ बासठ, एक सौ तीन, तो भाई कमाल की फॉर्म में है, तो मस्ट have pick रहने वाले हैं स्मॉल लीग में। और साथ में अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हैं तो फिर कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। एम अभिषेक है, राइट कवर पे कोई खास नहीं कर रहे हैं, इनके ना कवर खिलाड़ी उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं। सो एम अभिषेक है, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं आई है, तो स्मॉल लीग में तो रिस्की रहेंगे, तो स्मॉल लीग में इग्नोर कर सकते हो, बट अगर ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हैं। मोहित है, लेफ्ट कवर पर खेलते हैं, इनकी भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रही है, जैसा मैंने बताया कवर्स के प्लेयर उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं, लेकिन जीतना है तो कवर्स के खिलाड़ी को अच्छा करना होगा, तो मल्टीपल टीम्स लगाते हैं तो ग्रैंड लीग में तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में अवॉइड करना। अजिंक्य पवार बढ़िया खिलाड़ी है, एक सौ अट्ठानवे पॉइंट, उनचास, चवालीस, अड़तालीस, तो लगभग चालीस पचास पॉइंट हर मैच में दे रहे हैं और जब चलते हैं तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रहते हैं, तो इस वजह से इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर लेना, स्मॉल लीग में आप इन्हें एज अ नॉर्मल प्लेयर रख सकते हैं। नरेंद्र कंडोला है, इनकी टीम के मेन रेडर है, अच्छी फॉर्म है, सत्तर पॉइंट्स, एक सौ चौदह, छियानवे, तिरपन, लगभग हर मैच में पचास से ज़्यादा पॉइंट्स देते ही हैं, तो इंपॉर्टेंट भी रहेंगे और इवन कैप्टन वाइस कैप्टन की भी स्मॉल लीग में अच्छी चॉइस रहने वाले हैं। नितिन नितिन सिंह है, रेडर है, आ, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रही है, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में रिस्की रहने वाले हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, सागर है, साहिल गुलिया है, अजिंक्य पवार और कंडोला, ये चार खिलाड़ी काफी इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं small league captain vice captain की, सो सचिन तंवर को कर सकते हो, यहाँ पर कंडोला है और साहिल गुलिया, ये तीन खिलाड़ी हैं जिन्हें आप ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग की बात करें तो सागर को कर सकते हो, अंकित और किशन धुल, इन तीन को आप जो है ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं विनर प्रेडिक्शन की, कौन सी टीम मेरे अकॉर्डिंग मैच विन कर सकती है। वैसे दोनों टीम्स जो है दो दो मैच ही जीती है, लेकिन ये अच्छा कॉन्टेस्ट हो सकता है, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि तमिल थलाइवास जो है इस मैच में बाजी मार सकते हैं। आपको क्या लगता है कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइएगा। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। तो डिफेंस सेक्शन में काफी अच्छे ऑप्शंस हैं। मैंने यहाँ पर जो है गुलिया को अपनी टीम में लिया है और साथ साथ मैंने सागर को लिया है। आप चाहें तो नीरज कुमार या किशन धुल में से एक को ले सकते हैं। मैंने किशन धुल को अपनी टीम में लिया है। सचिन या मोहित को आप ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हैं। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो मैंने यहाँ पर अंकित को अपनी टीम में लिया है। एम अभिषेक को आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, स्पेशली ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में खिलाड़ी रिस्की रहेगा। और बात करते हैं रेडिंग डिपार्टमेंट में, तो यहाँ पर जो है मैंने सचिन तंवर को लिया है और नरेंद्र कंडोला को अपनी टीम में लिया है। अब एक ऑप्शन बचता है और ऑप्शंस काफी हैं। नरेंद्र यहाँ पर जो है अजिंक्य पवार हैं, सुधाकर एम है और साथ ही संदीप कुमार हैं, आप इनमें से रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर अजिंक्य पवार को अपनी टीम में लिया है, लेकिन एस कुमार और यहाँ पर जो है एम सुधाकर, इनको आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना है। तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन जो है मैंने इस मैच में सचिन तंवर को किया है, वाइस कैप्टन जो है मैंने नरेंद्र कंडोला को किया है। आप चाहें तो यहाँ पर सागर या फिर साहिल गुलिया को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। तो चार टीम्स क्रिएट करी हैं आपके लिए। पहली टीम की बात करें तो पटना के फेवर में टीम बनाई है, जिसमें हमने सचिन तंवर को कैप्टन किया, वाइस कैप्टन जो हमने अंकित को किया हुआ है। टीम टू की अगर हम बात करें तो टीम टू में हमने अगेन सचिन तंवर को कैप्टन किया, वाइस कैप्टन जो है हमने किशन धुल को किया हुआ है। अब बात करते हैं टीम नंबर थ्री की, तो यहाँ पर जो है हमने तमिल तलाईवास के फेवर में टीम बनाई है। तो यहाँ पर साहिल गुलिया को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन जो है हमने सागर को किया हुआ है। जो लास्ट कॉम्बिनेशन है उसमें हमने जो है नरेंद्र कंडोला को कैप्टन किया और वाइस कैप्टन जो है हमने अजिंक्य पवार को किया हुआ है। तो ये बन जाती है हमारी आखिरी टीम। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best choice captain vice captain कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.